इस दो सिखेंगे स्टूडेंट्स ट्रिबनोमेट्री के पार्ट 9 में आप सबीका स्वागत हैं जैसा कि अपने पहले 8 पार्ट में देख चुके हैं जो भी बेरियस प्रोब्लम्स थी इस्टूडेंट्स की वही में ने पिछले 3 पार्ट में सॉल्व करवा दी थी और उससे पहले अपन का भी concept भी देख चुके हैं, आज हम देखेंगे कि अलग अलग जो चतुर्थांस होते हैं, quadrants होते हैं, उनमें जैसे आपने देखा होंगा कि sign से कुसेक तर फस्ट quadrant में positive होते हैं, second quadrant में sign और कुसेक positive और बाकी negative होते हैं, third में ten और quarter positive और remaining negative होते हैं, और fourth में आपके cause और सेक positive और remaining negative, तो इसमें हम ये देखेंगे कि इसका आखे reason क्या है, जो basic concept है इसके पीछे, वो क्या है, चलिए देखते हैं, तो ये मैंने आपका कोई argand plane ने लिया, argand plane या cartesian plane या कार्थी अतल, ये सब एक ही चीज़ है, या चतुर्थांस तल भी बोलते हैं, इसमें क्या है, anti-glockwise rotation में अपने चार coordinates होते हैं, चतुर्थांस होते हैं, जिनको upon first, second, third और fourth मानते हैं, तो यहां मैंने focus किया है, सबसे पहले first की तरब, तो देखते हैं, first में sign से कुसेक तक all positive की position क्यों होती है, चलिए मैंने यहां पर कोई point ले लिया है, जिसमें की coordinates हैं, उसके x, y, अब जैसा कि आप जानते हैं कि जो इसका x है, वो क्या है, वो actual में, जब मैं perpendicular डालूंगा इदा y axis पे, तो उसकी length है, और y क्या है, y जब मैं perpendicular डालूंगा, तो यह आपकी length है, वो y है, ठीक है न, यह आपका x axis हो गया, यह आपका y axis, clear, चलिए, अब अगर आप देख सकते, p q अगर x है, तो जो r o की length है, वो भी आपकी क्या रहेगी यहां से यहां तक, x ही रहेगी, ठीक है, चलिए, मैं यहाँ पर एक right triangle ले ले लेता हूँ, p से o को मैंने मिला दिया, और इस तरह से हमारा बन गया right triangle और यहां गया theta, तो हम देखते हैं कि right triangle के अंदर ही यह sign से कुछ एक तक होता है, चलिए देखते हैं, तो यहां पर अब यह value कुछ इस तरह से है, p, r हो गया y, r हो गया x और p, और निकालना पड़ेगा, अब p हो कहा है, hyperlis है करने, तो मैंने बताया था, h equal आपकर क्या होता है, root p square plus b square, perpendicular square plus base, तो यहां पर आप देख सकते हैं, यह p क्या है आपका y, तो इस तरह से यह कुल में लाखे, root x square plus y square हो जाएगी यह value, ठीक है न, यह आपकी हो गई, root x square plus y square, अब चलिए इसमें मैं निकालता हूँ, अब यहां जैसा कि आप देखते हैं यह first quadrant, first quadrant में हम जो भी Cartesian coordinate लेते हैं, वो हमेशा plus plus होता है, आप science तो जानते ही है, जैसे plus plus second में क्या होता है, minus plus third में, minus minus and fourth में plus minus, तो चलिए देखते हैं इसमें साइन से कुछ एक तक का जो साइन से वो क्या है, side theta जैसा कि हम जानते हैं p upon h होता है, perpendicular upon hypotenus, तो perpendicular क्या है यह आपर, आप देख रहें perpendicular है y, जो कि positive है, और h, यह आपका root x square plus y square यह तो positive ही होगा length है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आगई यह positive, तो sign positive आगया, चलिए ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर cos निकालूं, तो cos होता है b upon h, तो b अगर आपका positive है, जैसा कि आप देख रहें base x positive है यहाँ पर, तो यहाँ h already positive है, तो यह भी आपका क्या मिला positive, ऐसे ही sign से, अब आपन देखते हैं 10, चलिए 10 का आप जानते हैं p upon b होता है, तो p क्या यहाँ पर perpendicular भी positive है और base भी positive है, तो positive upon positive यह फिर से क्या हो जाएगा positive, तो आपने देखा sign cost हैं यहाँ पर क्या आ रहें positive, और जैसा कि आप जानते हैं, जब कोई element positive होता है, तो उसका inverse भी क्या होता है positive, जैसे 2 है, 2 क्या है positive quantity है, लेकर अगर मैं 2 का inverse करूँँगा 1y2, तो वो obvious क्या होगा, वो भी positive होगा, यहाँ जैसे minus 2 है, यह क्या है negative है, तो minus 2 का अगर मैं मानलो inverse करूँँगा तो minus 1 upon 2 भी क्या होगा negative, तो कहने का मतलब positive का inverse positive होता है, और negative का inverse negative होता है, तो इसी तरह से अगर मानलो sign positive है, तो आप देख सकते हैं कि sign का inverse कुसेक वो भी क्या होगा positive, अगर यहाँ cos positive है, तो cos का inverse sec भी क्या होगा positive, और 10 अगर positive है, तो cot भी positive, तो इस तरह से हमने देखा कि first quadrant में जो position बन रही है, वो किसकी बन रही है, R positive, यानि सभी धनात्मा, चलिए second quadrant को देखते हैं कि इसमें क्या, तो second quadrant में देखते हैं, second quadrant में जो coordinate sign होते हैं, वो minus plus होते हैं, minus plus का मतलब है, अगर मैं या कोई coordinate लोगा, तो वो कुछ इस तरह होगा, minus x को न y, आपने देखा था, यह मैंने जब perpendicular डाला था पिछली बार, तो इसकी length क्या थी, यह y हो गई थी, ordinate के बराबर हो गई, और r से यह आपकी हो गई x, अब क्योंकि यह negative है, तो यहां क्या आजाएगा minus, चलिए ठीक है, वैसे distance तो positive ही होती है, लेकिन यह minus क्या दिखा रहा है, कि आप x axis के negative side की हो रहे हैं, चलिए, यहां मैंने यह मिला दिया, और अगर आप इसमें पाइथागोरस लगाए, तो आप देख सकते हैं, root of p square plus b square रहेगा, तो यह तो यही आना है, root x square plus y square, यहां आपका theta angle हो गया, चलिए, इसमें देखते हैं, ठीक है ना, तो यहां यह ध्यान रहे कि जो base है, वो तो है आपका negative, और जो perpendicular है, वो है आपका positive, और जो hypotenuse है, current जिसको बोलते हैं, वो positive ही रहेगा, square का समेंश लिए, ठीक है ना, sum of squares will be always positive, चलिए तो यहां bph की यह position है, तो अब मैं देखता हूं, यहां जैसे कि हम जानते, sine theta क्या होता है, p upon h, अब आप देख रहें, p क्या है यहां पर positive, और h भी positive, तो answer क्या आएगा, positive ही आएगा, चलिए अब cos बेख लेते हैं, cos का क्या होता है, आपका b upon h, base क्या है यहां पर negative, और h क्या है positive, तो negative upon positive क्या होगा, negative, और चलिए 10 देख लेते हैं, 10 होता है, p upon b, अब perpendicular क्या है, positive और base negative, तो यह आपका negative आएगा, तो इस तरह आपने देखा, कि second quarter इंस में, sine positive, cos negative और 10 negative होता है, अब inverse वाली मैंने बात बताई थी, sine का inverse क्या है, cosec, तो अगर sine positive है, तो cosec b क्या होगा, positive होगा second में, cos अगर negative है, तो cos का inverse से क्या होगा, वो भी negative ही होगा, और 10 अगर negative है, तो 10 का inverse cot b क्या होगा, negative ही होगा, तो इस तरह से अगर हम देखें, तो second quadrant में जो है, sine और cosec तो positive है, और बाकी 4 नेगेटेव हैं ठीक है ना तो क्या संब्ली निकली इसकी कि साइन और कुसेक पॉजिटीव और बाकी 4 नेगेटीव ठीक है ना चलिए 3rd कौाइट में दिखते हैं तो यहां पर है हमारे सामने 3rd कौाइट जिसमें कि हम जानते हैं quadrant के जो coordinates होते हो minus minus होता है चलिए तो यहां जब मैं आपका यह x और y x इस पर perpendicular डालूँगा तो यह आपकी value क्या हो जाएगी y minus में और यह आपकी value क्या होगी minus x अब अगर मान लो इसको r, o, q इस तरह से कुछ भी ले लें तो r, o की value भी क्या है यहां पर minus x है और जब मैं यहां से o को मिलाऊंगा तो यहां एक right angle create हो रहा है जबकि यहां angle मैंने मान लिया theta, अब इस theta के लिए अपन को पूरे 6 जो ट्रिक्नोमेट्री ratio है उनको देखना है चलिए देखते, यहां पर आपको ध्यान है कि यह base यहां पर क्या हो चुका है, base हो चुका है negative, perpendicular भी यहां पर क्या है, negative है और hypotenuse तो आप जानते ही है, say squares का sum होता है इसलिए यह तो positive ही रहेगा अब इसके हिसाब से अपने को चलना है, तो sign का formula क्या आपका, p upon h लंब अपॉन कर्म तो p क्या है, यहां पर minus और h क्या है, positive तो plus का minus में divide करोगे क्या है, minus, चलिए अब sign क्योंकि minus का है तो sign का inverse कुसे अपने यहां भी किसका हो गया, वो भी negative हो गया, उसको आपको निखालने जरूवत है नहीं, अब चलिए यह कॉस, कॉस क्या होता है आपका b upon h होता है तो b आप देख सकते हैं, क्या है negative और h क्या है, positive तो यह भी आपका negative है अब कॉस का opposite होता है set, तो set भी क्या हो जाएगा वो भी negative हो जाएगा चलिए 10 दिख लेते हैं, 10 क्या होता है p upon b तो P upon D P क्या है P है negative और base है ये भी negative तो negative upon negative क्या होता है positive और अगर 10 positive है तो इसका inverse court भी क्या होगा positive ही होगा है ना तो इस तरह से हमने third quadrant में क्या देखा कि 10 और court तो थे positive और बाकी चारों क्या थे negative ठीक है ना तो ये कहानी थी किसकी third quadrant की fourth quadrant में चलेंगे तो students fourth quadrant में आप देख सकते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि coordinate sign fourth quadrant के जो होते हैं वो plus minus होते हैं अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो base है वो positive है और perpendicular है वो negative है अब यहाँ पर मैं स्थीटा के लिए यह सभी त्रिकोनमिती अनपातों गें चिन आपको देखा रहा हूं यहां दें तो यहां पर एक चीज़ जाओ रहा है यह base आपको दीख रहा है base आपका है positive perpendicular क्या है negative और हाइपोट्रेंडर सर्वार की तरह क्या है positive ठीक है इन science को आप ध्यान रखेंगे तो sin theta क्या होता है perpendicular upon h ठीक लब अपोट करन तो लब क्या यहां पर minus h क्या है plus plus का minus में divide करोगे minus ही आएगा अब अगर sin negative है तो sin का inverse को सेक तो अपने आप ही negative हो गया cos की बात कर लेते हैं cos का formula क्या होता है b upon h ठीक है ना यह तो trick सबको द्यानी है ना पापा वीडी पीलो का हो गया बंद बस इस trick से आप निकालते रहोगे ना तो cos theta क्या है b upon h तो यहां b क्या है positive h क्या है positive positive upon positive क्या होगा positive अब cos अगर positive है तो cos का inverse sec भी क्या होगा positive तो चलिए वो अपने आपी positive होगया 10 की बात कर लेते हैं 10 theta क्या होता है p upon b अब यहां p क्या है negative और base क्या है positive तो plus का minus में करेंगे तो minus आएगा और 10 का inverse court होता है तो वो भी अपने आपी negative तो आपने देखा इस चौते चतुरतांस में कौन कौन positive है cause और sec तो इसमें cause और sec तो है positive और बाकी चारों negative clear तो चलिए अब इन चारों को मैं आपको याद करने की एक magical trick बताता हूं तो students अभी आपने देखा कि मैंने चारों चतुरतांस में कौन positive होता है कौन negative होता है और क्यो पॉजिटिव और क्यो नेगेटिव होता है इस सभी आपको चीज़ें बिल्कुल concept के साथ बताईं देखें ट्रिलोमेट्री के आपने पीले भी जितने पार्ट देखें हैं और सेट्स और EK भी तो अपना जो जो और है वो ट्रिक्स पर कम और आप चीज़ों को याद तो करिए ट्रिक्स के साथ लेकिन उसका रीजन जरूर आपको पता होना चाहिए चलिए अब मैं आपको इसको याद करने की ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप जो है बिना इनको निकाले सोट टाइन में कैसे लर्ण कर सकते है चलिए देखते है तो यहाँ पर मैंने क्या किया है एक ट्रिक ले ली है एड सुगर टू कॉफी क्या ट्रिक है एड सुगर टू कॉफी यानि कॉफी में क्या डालनी है चीनी तो देखते हैं कैसे डालते हैं चीनी तो यहां पर A, सबसे पहले A और यह सुगर का S और यह आपका T और यहां हो गया C यह हो गया Add sugar to coffee, ठीक A का मतलब जो होता है, आपर वो होता है All positive All positive का मतलब है, सभी धनात्मक है, इसमें साइन से लेका साइन से लेकर कुसेग तक सभी क्या है positive, यह मैंने अभी आपको पहले भी बताया था तो यह कहानी थी पहले चत्रथांस की, दूसरे में देखते हैं, दूसरे में क्या है S S का मतलब है यहां पर साइन से, और जब साइन इसमें positive होगा तो साइन का inverse कुसेग अपने आप ही क्या हो गया positive और बाकी जो चारों होते इसमें, बाकी चारों वो रहेंगे इसमें negative ठीक, तो यह हो गया A, S अब T देखते, T का मतलब क्या है, T का मतलब 10, इसमें 10 positive होता है, भी प्रूब भी किया था तो 10 का inverse, code भी क्या हो जाएगा, positive ही हो जाएगा C, C का मतलब cost से है, इसमें cost positive होता है, cost का inverse, sec अपने आप ही positive तो इसमें आपको यह trick ध्यान रखनी है, वो A, S, T, C ध्यान रखनी है अब कई बार लोग कहते हैं, सर इसमें cost तो इस S में आनी रहा, आपको sign ध्यान रखना है, अगर sign का आपको पता चल गया, तो sign का inverse, cost तो अपनिया भी पता चल जाएगा उसके लिए आपको अलग से trick याद करने ही दरुवत नहीं है, जैसे 10 है, 10 आपको पता चल गया कि कि किसी चुतुर्थांदर प्लस का है कि माइनस का है, तो आपको cost का ध्यान बेटने ही दरुवत नहीं, cost सेव ही होगा तो यह था आपका trigonometry का part number 9 Hello students, trigonometry part 10 में आप सभी का स्वागत है, आज हम बात करेंगे allied angles की जैसा कि आपने thumbnail में देखा, अब यह allied angles क्या होते हैं, जैसे आपने देखा कि अपने 0 से 90 तक की table एक part 4 आयता उसमें प्रूब की थी, हैना, अगर किसी students में पहले के जो इसके 9 part है वो नहीं देखे हैं, तो पहले वो एक बार उन 9 parts को जरूर समझ ले, जिससे कि उसको यह आगे के parts भी clear होते रहें, हैना, तो एक rhythm बननी जरूरी है, अगर आप डारेक्टी बीच में से देखेंगे, तो बार आपको इतना समझ में नहीं आएगा, चलिए तो बात करते, allied angles की, जैसे हमने देखा है कि अब अपन से किसी ने पूचा कि मालो sign 135 की value क्या है, है ना, तो अब हमने table में तो 90 तक की value देखे थी, लेकिन allied angles यानी सम्मत कोन की साहता से अपन इन की values भी निकाल सकते हैं, जैसे कि मालो किसी ने पूचा 10 to 110 की value क्या है, या मालो 10 to 125 degree की value क्या है, इस तरह की value कैसे निकाल आई जाती है, चलिए उनको देखते हैं, तो जैसा कि आपने देखा, मैंने आपको बताया था कि sign का complimentary क्या होता है, cost, और cost का complimentary क्या होता है, sign, complimentary का बतलब पूरक से है, जिन कोणों का योग 90 degree होता है, पूरक या complimentary कौन कहते हैं, तो sign का cost, cost का sign, यह यह द्यान रहे में बात inverse की नहीं कर रहा हूं, क्योंकि कई बार students होते, sign का inverse तो कुषैक होता है, बात यह inverse की नहीं हो रही है, बात यह complimentary क्यों हो रही है, और 10 का cost, और यह court का 10, set का कुषैक और कुषैक का set, ठीक, अब इन complimentary का क्या है, वो देखते हैं, देखिए, जब भी हमसे 90 प्लस माइनस थीट यहां 270 प्लस माइनस थीटा की बात की जाएगी, तब हम इनी का यूज करेंगे, अब 90 और 270 में यह change क्या होते हैं, एक भार उसकी बात कर लेते हैं, जैसे suppose that मैंने आपको बताया था कि anti-clockwise rotation में यह 4 जो है वो चतुर्थांस होते हैं, 4 quadrants होते हैं, तो इसमें यह आपका 0 degree, यहां पर आपका 90 degree, यहां आपका 180, यह आपका 270, और यह पूरा rotation करके यहां पर आगया 360, तो जैसे कि 90 माइनस थीटा है, वो आपको कौन से quadrants में मिलेगा, वो आपको मिलेगा इस first में, यह ना, कभी 0 से 90 के बीच के इंगल आएंगे, अब 90 प्लस थीटा आपको का मिलेग 90 प्लस थीटा मिलेगा मालो यहां पर, है ना, 90 से 180 के बीच में, और 270 प्लस माइनस थीटा को देखते हैं, 270 माइनस थीटा आपको मिलेगा यहां पर, और 270 प्लस थीटा आपको मिलेगा यहां पर, ठीक है ना, तो इस तरह से, अब मैं 90 और 270 को पहले एक साथ क्यों ले रहा ह हैं देखिए इनमें कम्प्लिमेंटरी होता क्यों है जैसे मालो कि यहां पर मालो मैंने यह लिया जीरो डिग्री और यह है आपका 90 अब यह कौन सा एक्स है एक्स और यह क्या है वाई अगर आपको मालो जीरो से 90 पर जाना हो तो आप हैं कि हम देख रहें और इसी तरह से अगर मालो यह है जीरो और यह है तो आपको 270 पर भी joking आप सकते कि एक्सीज और है चेंज हो रहा है तो इस तरह से देख थे कि 90 अब 2 교vas पार्समें चैंज रहा है तो यह आपको द्द्ञान रखना है कि जैसे ही 90 और 270 आपको दिखाई दे तो आपको साइन का कोस का साइन करना है टेन का कोड का टेन सेट का को सैप और कोसेट का सैप अब यह वैल्यू कैसे निकाली जाती है और इनके फॉर्मूले क्या है चलिए अब वो देखते हैं और चलिए तो इसको स्टार्ट करते हैं मैंने आपको एस टी सी के वारे में बताया था जिसमें पहले क्वाडेंट में क्या था आल पाजिटिव यानि ए तो इसमें क्या पोजीशन थी वही जैसे यह आपका फर्स्ट क्वाडेंट है अब इसमें आपको किस तरहे के एंगिल मिलते हैं 90 माइनस थीटा से रिलेटिड मिलते हैं चलिए देखते हम इसमें क्या है तो यहां पर मैंने आपको वही बताया कि साइन का कॉस को उसका साइन होना है टेन का कोड कोड का टेन और से का कुसेप और कुसेप का सेट तो जैसे मालों मुझसे किसी ने पूचा क क्या होगा तो आप देख सकते नाइन टी में मैंने क्या बताया था साइन का क्या होगा कोश थीटा हो गया अब रही पॉजिटीव और नेगेटिव की बार तो फर्स्ट क्वाडेंट पर हम जानते एक आम मतलब यहां पर क्या था एक का मतलब था आल पाजिटीव तो आल क् theta 10 90 minus theta की बात करें तो वो क्या हो जाएगा आपका court theta और इदर आपका court 90 minus theta क्या हो जाएगा 10 theta और अगर हम sec 90 minus theta की बात करें तो यह आपका हो गया could sec theta ॉर cosec 90 minus theta क्या हो गया आपका sec theta clear अब इससे किस इस तरह के question आप solve कर सकते हूं मालों जैसे किसी ने कहा कि मेरे पास है सैट 42 अपॉन को सैट 48 अब इसकी वैल्यू निकाल नहीं तो यह इससे निकल सकती है कैसे जैसे कि सैट 42 है क्या मैं इसे 90-48 प्रिक सकता हूं मों और इस दो यह तो इस तरह के question में इसका आप यूज कर सकते हैं चलिए 90 प्लस्थीटा को देखते हैं तो अब हम बात करेंगे 90 प्लस थीटा जो कि आप जानते हो second quadrant में आएगा को 90 से बड़ा है तो यह रहा आपका second quadrant और इसमें मैंने ले लिया यह 90 प्लस थीटा अब इसमें trick के हिसाब से क्या था trick थी आपकी क्या थी trick एस टी सी तो इसमें क्या रहा था एस का मतलब यहां पर क्या था साइन यानी साइन इसमें पॉजीटिव है और जैसा कि आप जानते हो साइन जब पॉजीटिव हो तो साइन का inverse कुसेक भी क्या होगा वह भी पॉजीटिव होगा और बाकी चारों कैसे रहेंगे और जैसा कि इसमें आरा 90 प्लस थीटा तो इसमें 90 से बड़े और 20 से छोटे एंगिल आने हैं अब इसमें कैसे यूज करना इसका हो देखते हैं एक बार जैसे मालूम उससे किसी ने पुछा कि वह का ह humani inc' plain City प्लस थीटा क्या रहेगा तो 90 में जैसा के पभद जांते 98 270 को देखते ही कंपलिमेंट्री तो करना ही है तो मिपने मेंट्री क्या थे कॉस्ट चलिए यह कॉस्ट थीटा अब यहां देख ँआने क्या पोजि Erm तो इसमें क्या जाएगा positive cost theta, यहाँ पर कई लोग पूछते हैं कि सारे, यह sign तो positive है लेगर बागी तो negative है, तो cost negative क्यों नहीं हुआ, तो negative positive डियोग, वो इसके according होना है, इसके according नहीं होना है, जैसे कि देखिए इसमें cost है वालो, तो cost 90 plus theta है, अब cost का 90 देखते हैं, complimentary क्या हो है, तो plus minus इसके साब से लगना है, नकित कि इसके साब से, ऐसे ही अगर 10 की बात करें, तो 10 90 plus theta क्या हो जाएगा, minus cost theta, कोट की बात करें तो कोट 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा माइनस 10 थीटा और सेक 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा माइनस का कोशेक थीटा और एट लास्ट कोशेक 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा यह आपका प्लस के सेक थीटा अब कुसेक प्लस का क्यों होगा यह हम पहले देख चलो कुसेक पॉजिटिव अब इसका यूज क्या हो सकता है वो देखते हैं देखिए जैसे मानलो किसी ने मुझसे यहां पर पूछा कि मुझे चाहिए मानलो कुसेक बन 35 की वैल्यू अब जैसा कि मैंने आपको बताया था क यह 90 तक की वैल्यू तो हमको यादी है चलिए उसी की एल्प से इसको देखते हैं तो मैंने यहां पर 135 को लिख दिया मानलो 90 प्लस 45 ठीक है अब यह फॉर्मूला क्या कहता है कि आपको सेक 90 प्लस थीटा क्या है पॉजिटिव सेक थीटा तो यह आपका हो जाएगा सेक और थीटा कितना है 45 तो से 45 की वैल्यू आप से भी जानते ही हो क्या होती है यह होती है रूट तो इस तरह से बिलकुल इजी है आगे देखते हैं तो हम यह चलेंगे थर्ड क्वाडेंट में जिसमें क्या हम बात करेंगे 270 माइनस थीटा यहां यह ध्यान रहें कि इन्हीं क्व मैं इसलिए रहा हूँ क्योंकि इन दौनों में ही कंप्लिव एंट्री लेने होते हैं जो इसलिए हम पड़ने और यहां पर यह रहा आपका अब थर्ड क्वाडेंट में जानते हैं कि इसमें आप 270 मायनस थीटा को देखेंगे क्योंकि इसमें वैल्यू आएंगे 180 और 270 के ब कैसे कैलकुलेट करेंगे हो देखते हैं तो जैसे कि माल लोग मैंने आप से कहा कि भाई मुझे चाहिए साइन 270 माइनस थीठा और जैसा कि आप जानते हों कि थर्ड क्वार्डेंट में और पॉजिटिव होता है और बाकी जो होते हैं नेगेटिव हैना तो यहां साइन क्या होगा साइन होगा नेगेटिव तो साइन हो गया नेगेटिव और 90 और 270 में complementary तो लगे गई, तो sine का complementary क्या हो गया, आपका cos हो गया, तो sine 270 minus theta का formula क्या हो ना, minus cos theta, चलिए cos की बात करेंगे, cos 270 minus theta, है ना, तो इसमें क्या हो जाएगा, अब यहां देखिए, 10 और cot plus का है, बाकी minus के हैं, तो यहां cos किसका होगा, minus का, और cos का complementary क्या होता है, यह होता है, आपका sine, चलिए 10 की बात कर लेते हैं, 10 270 minus theta, अब आप देखिए हो, 10 इसमें क्या है, plus का, तो यहां plus का आएगा, और 10 का complementary cot, ठीक है ना, इस तरह से, अब cot 270 minus theta, तो यहां आप देखिए हो, cot किसका है, क्या होता है, यह होता है, आगे चलते हैं, sec 270 minus theta, ठीक है ना, sec 270 minus theta, तो आप देख सकते हैं, कि यहां पर, sec किसका है, minus का, और 270 में, sec का complementary क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, कुसे, और आप लास्ट, कुसे, 270 minus theta, क्या हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा, minus k, sec theta, अब इसका, huge कैसे करते हैं, चलिए, question उसका देख लेते हैं, जैसे, मान लो, मुझे से, किसी ने कहा कि, वही मुझे चाहिए, cost 225 degree की value, अब याद है, मान लो, 90 तक की, तो, अब 90 से, एब अब यह value कैसे, calculate करेंगे, देखते हैं, पहले तो, यह angle कैसा है, यह angle है, 180 और 270 के, बीच का, जैना, तो 270 और इसके, बीच का है, तो 3rd में ही आएगा, चलिए, अब मैं इसको, लिख लेता हूँ, मान लो, 270 माइनस 45, अब फर्मूले के और चलते, फर्मूला क्या है, कॉस्ट 270 माइनस थीटा क्या है, माइनस साइन थीटा, तो यह आपका हो जाएगा, माइनस के, साइन 45, और साइन 45 की value, आप सभी जानते ही हैं, 1 अपन रूट टू होती है, तो इस तरह से 3rd quadrant की, values उपन निकाल सकते हैं, इन फर्मूलों से, आप चलते हैं, फर्मूलों से, तो अब हम बाद करेंगे, 270 फ्लस थीटा, जो पिया आपका आएगा, 4th quadrant में, क्योंकि 270 से, बड़ी value है, चलिए यह रहा, आपका 4th quadrant, और इसमें आप जानते हैं, कि 270 से बड़ी value आनी है, क्योंकि 270 से बड़ी, और 360 से छोटी value को पन, इसी में लेंगे, ना, चलिए देखते हैं, तो इसमें करना क्या है, 270 फ्लस थीटा में, होता क्या है आपका, कि इसमें, पहले तो complimentary तो होना ही है, जैसे की, हर बार की तरह मैंने बताएगे, 90 और 270 में, complimentary तो होगा ही, और आपके 4th quadrant में, जैसा कि आप ट्रिक से जानते हैं, कि cause और से positive होते हैं, और बाकी 4 नेगेटिव, तो अब इसके formula क्या क्या होंगे, वो देखते हैं एक बाख चलिए, तो यह आपका रहा, sine 270 प्लस थीटा, तो sine 270 प्लस थीटा, अब यहाँ आप देख रहे हो, sine किसका है, मैनस का, तो पहले मैनस तो आईगी, और sine का complimentary क्या होता है, यह आपका होता है, cause, चलिए, cause 270 प्लस थीटा, अब यहाँ आप देख सकते हो, cause किसका है, प्लस का, तो यहाँ क्या नहीं, प्लस आनी है, और लेकिन, cause का complimentary क्या है, sine, तो इस तरह से, cause 270 प्लस थीटा, क्या होगा है, प्लस का sine थीटा, बात करेंगे, 10 की, 10 270 प्लस थीटा, तो यहां, 10 किसका है, माइनस का, और 10 का, complementary cot, cot 270 प्लस थीटा, ना, तो यहां क्या हो जाएगा, cot का हो जाएगा, आपका, यह माइनस के हिसाब से, और यहां, cot का complimentary हो गया, 10, set 270 फ्लस थीटा, ना, तो sec यह किसका है plus का और sec का क्या होता है cosec और at last cosec 270 plus theta यह आपका हो गया minus का sec theta तो अब इसके huge को देख लेते हैं इसमें fourth quadrant में इसका huge क्या है जैसे अपने को यह question दे दिया किसीने मान लो कि आपको value निकालनी है sine 350 degree अब यह value देखते कैसे निकलेगी तो आप जानते हो कि इसको मैं लिख सकता हूँ 270 plus 45 है ना अब formula क्या है आपका पास sine 270 plus theta तो क्या है इसका minus cos theta तो यह आपका हो जाएगा minus की cos 45 तो यहाँ पर आपकी value आगी minus cos 45 की value क्या होती है 1 y root 2 तो इस तरह से आप और भी value इससे निकाल सकते हैं है ना तो यह थे आपके 90 plus minus theta and 270 plus minus theta आज हम बात करेंगे 180 plus minus theta and 360 plus minus theta की तो सबसे पहले आप angle जानते ही हो कि 180 का जो angle होता है वो आपका किस तरह बनता है यह straight line angle है तो यह आपका जैसे यह quadrant है और यह x है और आप देख सकते हैं जब मैं 180 का angle किसी point से create करूँगा तो मेरा axis change नहीं हो रहा है यानि मैं x axis पे हूँ और अभी भी किस पर हूँ x axis पे मार लो यहां कोई person है अभी यह x पर है आप इसमें 180 अगर degree angle create किया तो यह मार लो a से b पे पहुँचा लेकिन इसकी line तो वही है यानि इसका जो trigonometric ratio है वो कैसा रहेगा unchanged रहेगा ऐसे ही 360 की value की बात करते हैं तो जैसे मार लो यहां कोई एक point पर है अब 360 से अगर चलेंगे तो उसी point पर वापस पहुँच जाएंगे कहने का मतलब अगर वो x-axis से चला था तो वापस पहुच कहा गया है x पर ही जबकि 90 और 270 में हमने देखा था कि वहाँ exit change हो रहे थे तो देखते हैं आब इसमें क्या है तो आप देखेंगे कि 180 और 360 इन दोनों में exit जो वो change नहीं हो रहे हैं तो यानि कहने का मतलब कि इसमें trigonometric ratio वो के वो ही रहने हैं जैसे sine का sine and cos का cos 10 का आपका 10 और इसी तरह से आगे है ना यानि इसमें आपको कोई ज़्यादा mind लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको वो का वो ही रखना है बस ध्यान रखना है तो plus minus का और plus minus का कैसे करेंगे चलिए उसके लिए सबसे पहले में आपको लेचलता हूँ second quadrant में तो हम बात कर रहे हैं second quadrant में 180 minus theta गी अब 180 minus theta को हमने इससे पहले के वीडियो में 90 plus theta के इसाब से भी देखा था जैसे कि यह देखी रही है आपका second quadrant यह आपका second quadrant है अब इसमें आप देख सकते हैं 90 और 180 के भीच के एंगल आने तो इसमें 180 से छोटे एंगल जो भी हैं वो सब इसी में रहेंगे अब इस quadrant में आप जानते होगे sign और कुसरक आपका positive होता है और बाकी चारों कैसे होते हैं negative तो और 180 में आपको change तो कुछ करना ही नहीं है sign का sign को सका cos बस ऐसी रखना है तो formula क्या क्या बनेंगे जैसे मालो sign 180 minus theta यह आप से किसी ने पूछा अब sign इस quadrant पे कैसा है positive तो यहाँ positive तो आए गई और sign 180 minus theta क्या हो गया sign क्योंकि 180 में यह नहीं है कि sign का cos कर दो आप है ना sign का cos cos का sign यह तो कब होता है 90 और 270 में चलिए cos की बात करेंगे cos 180 minus theta अब cos इसमें किसका है cos minus का है तो यह आपका minus का cos theta ऐसे यह 10 180 minus theta यह भी आपका minus का 10 हो जाएगा cos 180 minus theta यह भी आपका minus का accord हो जाएगा और sec बने t minus theta तो यह आपका minus का sec हो जाएगा और cosac बने t minus theta तो cos इसमें किसका है प्लस का है तो cos अब की बात प्लस आना है यह आपका हो गया प्लस का cos theta अब इसको यूज कैसे करते हैं वो देख लेते हैं जैसे कि मालो आप से किसी ने पूछा कि भई अब मुझे निकालनी है मालो value cos 150 degree है ना cos 150 degree अब पहली बाप तो यह कि 150, 90 और 180 के बीच में आएगा तो आप इसी में जाएगे तो value कैसे निकालेंगे वो देखते हैं 150 को मैं कैसे लिख सकता हूँ इसको लिख सकता हूँ 180 माइनस 30 जैना तो यह आपका formula अभी आ गया तो cos 180 माइनस theta क्या है आपका माइनस cos theta तो यह आपका हो जाएगा माइनस के cos theta की जगे 30 और cos 30 की value आप सभी जानते हैं root 3y 2 होती है जैना चलेगे third quadrant में तो यहां हम देख रहें third quadrant third quadrant में आप सभी जानते ही है कि 10 और chord आपका plus का है बाकी चारों कैसे है negative है और क्योंकि बात बनिट्टी की हो रही है तो यहां पर unchanged ही रहना है यानि 10 का 10 sec का sec बज़ इस तरह आप सी चलेंगे अब इसमें करना क्या है चलिए वो एक बात देख लेते हैं जैसे कि आप से पूछा गया मानलो कि sin 180 प्लस थीटा कि इसकी value आपको निकालनी है तो यहां पर आप देख सकते हो कि sin क्या है negative तो negative आएगा और 180 में वोका वही रहना है तो sin का sin ऐसे ही cos 180 प्लस थीटा यह भी आपका minus का cos थीटा हो गया 10 180 प्लस थीटा अब 10 तो आप देखे रहे 10 इसमें किसका है प्लस का तो प्लस आजाएगा यह न और 10 180 प्लस थीटा गया होता है 10 का 10 ही रहना है और cot 180 प्लस थीटा cot भी इसमें प्लस का है आपका चलिए cot 180 प्लस थीटा अब सेक इसमें किसका है सेक नेगिटिव है और cot 180 प्लस थीटा cot भी किसका है वो भी नेगिटिव है तो इस तरह से यह position है अब इसका huge कैसे करना है एक question देख लेते हैं जैसे मालो मुझसे किसी ने का वही आपको निकालना है set 210 10 इसकी set 210 की value निकालनी है तो कैसे इसको करेंगे 180 की हल्प से मैं इसको लिख सकता हूँ 180 प्लस 30 अब formula आपके सामने set 180 प्लस थीटा क्या होता आपका minus set थीटा तो यह आपका हो जाएगा minus case set 30 और set 30 की value आप सभी जानते ही है यह क्या होती है 2 by root 3 तो यहां देख रहे हैं 4th quadrant में 360 प्लस थीटा इसमें यह आपका sorry 360 मैनस थीटा इसमें आपका unchanged रहना है क्योंकि 270 से बड़ी और 360 से छोटी value इसमें आनी है तो formula देख लेते हैं जैसे sign 360 मैनस थीटा अब जैसे आप देखते हो ASTC के हिसाब से इसमें cos और sec प्लस के रहने है और बाकी 4 माइनस के रहने है तो sign किसका रहेगा माइनस का और 360 में S A का S A ही रहता है तो यह आपका हो गया माइनस के sign थीटा ऐसे ही cos से 60 मैनस थीटा यह आपका positive cos थीटा हो जाएगा तो कि आप देख सकते हो cos इसमें positive है चलिए 10 तो 10 360 मैनस थीटा यह आपका हो गया माइनस के 10 थीटा कॉड 360 मैनस थीटा यह आपका माइनस के कॉड थीटा sec 360 मैनस थीटा यह आपका positive sec थीटा positive क्यों है 4th में sec positive है और L प्लस को sec 360 पुड़ा माइनस थीटा यह आपका माइनस के cos थीटा अब यूज के अगर ना है चलिए यूज के लिए question देख लेते हैं जैसे कि मैने कोई question ले लिया मालो cos 330 डिग ली तो value कैसे निकालेंगे इसको मैं लिख सकता हूँ 360 माइनस 30 है ना अब cos 360 माइनस थीटा अब क्या फर्मूला है माइनस के cos थीटा तो यह आपका हो जाएगा माइनस के cos 30 और cos 30 की value आप जानते ही हो क्या होती है यह आपकी होती है 2 तो इस तरह से यह fourth quadrant का यूज हो गया चलिए next देखते तो at last हम बात करेंगे किसकी 360 प्लस थीटा की अब यहाँ पर यह समझने की बात है कि जिस तरह से मैंने आपको बताया था भी कि जैसे sin 360 माइनस थीटा है अब इसको आप sin of माइनस थीटा भी लिख सकते हो और क्योंकि यह fourth quadrant तो fourth quadrant में sin कैसका होता है negative तो यह आपका हो जाएगा माइनस के sin थीटा ऐसे ही cos 360 माइनस थीटा है इसको आप cos of माइनस थीटा लिख सकते हो तो यहाँ भी यह fourth quadrant है fourth में cos किसका था यह प्लस का था तो यहाँ पर यह ध्यान रहेगी sin के अंदर माइनस आएगी तो माइनस को आप बाहर निकालेंगी cos के अंदर माइनस आएगी तो वो eliminate हो जाएगी यानि हट जाएगी ऐसे ही 10 की बात कर लेते 10 360 माइनस थीटा इसको क्या लिख सकते हो 10 of माइनस थीटा तो यह आपका हो जाएगा 10 थीटा किसका माइनस का ऐसे ही cos of माइनस थीटा तो इसका क्या हो जाएगा आपका यह माइनस का कोड थीटा और sec of माइनस थीटा तो यह आपका plus का sec थीटा और cos of माइनस थीटा माइनस का cos थीटा तो यहाँ पर याद रिखने की trick क्या है कि cos और sec माइनस को खा जाते है चलिए अब 360 प्लस थीटा तो जो हिसाब आपको 360 माइनस थीटा में लगाना है वही उसमें लगाना है कैसे हैं जैसे कि मानलो साइन 360 प्लस थीटा आपसे पूछा तो इसको भी डारेक्ट आप क्या लिखोगे साइन प्लस थीटा और साइन प्लस थीटा तो इसमें तो माइनस का कोई जंजटी नहीं है इस तरह से तो कहने का मेरा मत्लब भी है कि अगर कहीं भी 360 प्लस थीटा दीखे तो आप उसे डारेक्टी थीटा लिख सकते हैं और यह कहां पर जाएगा फस्ट कॉर्णेंट में फस्ट में क्यों जाएगा क्योंकि यह थीटा होता है उसकी वैल्यू जीरो से 90 तक यहां पर कैलकुलेट की जाती है तो जैसे आप मालो देख रहे हो कि साइन 360 प्लस थीटा मुझे लेना है तो मालो मैंने जैसे थीटा ले लिया जैसे ही मालो 60 तो यह आपका क्या हो जाएगा साइन एड़ 420 अब यह वैल्यू कहा आएगी वही पहला राउंड किसका हो गया 360 का और यह 0 से 90 है तो यह कहा 360 प्लस 60 तो यह आपका सेकंड रोटेशन में आएगा है यहां पर यह ध्यान रहे जो फर्स्ट रोटेशन होता उसको कहते है प्राइमरी रोटेशन और उसके ब तो यहां पर आप फॉर्मूले किस तरह बनाएंगे जैसे कौस 360 प्लस थीटा है तो इसका क्या हो जाएगा कौस थीटा और इसी तरह 10 360 प्लस थीटा है उसका क्या हो जाएगा प्लस का 10 थीटा है जैसे माल लो मुझसे किसी ने पूचा कि भई आपको वैल्यू निकालनी है साइन 1860 डिग्री अब आप सोच रहोगी यह वैल्यू कैसे कल्कुलेट होगी तो जब भी कोई वैल्यू 360 से ज़्यादा आए तो आपको उसे 360 से डिवाइट करना है अब जैसे मालो मैं 360 से इसको डिवाइट करूँगा तो आप देख सकते हो कि यह 5 टाइम से आगा और यह आ आपर रिमाइंडर बचता है बस उसी को लिखना है और साइन 60 की वैल्यू यह आपकी क्या हो गई रूट 3 वाइट तो इस तरह से 360 से बड़ी वैल्यू भी केल्कुलेट कर सकते हैं और चलिए एक एक जामपल देख सकते हैं जैसे मालो मुझे किसी ने दे दिया मालो जैसे क कि वैल्यू लेली मैंने साइन 1140 डिग्री अब यहां भी वही वहात है 360 से मैं इसको डिवाइट करूँगा तो 3 टाइम जाएगा और यहां आपका बच गया कितना यह आपका बच गया 60 तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं डारेक्ट ही 1060 और 1060 की वैल्यू क्या होई आपकी रूट 3 तो इस तरह से आप 360 की बड़ी भी वैल्यू कोई भी आए तो आप 360 से डिवाइट करके उसको सौट मिला सकते और 90 के अंदर आते ही तो आपको यह सब याद है यह ना तो यह